नमस्कार, स्वागत है आप सब लोगों का मेरे YouTube channel LohanihuaJapani में। और अभी यहाँ Japan में रात के बज रहे हैं डेढ़, और अब से ठीक, और आप लोगों के वहाँ बज रहे हैं रात के दस, और अब से ठीक दो घंटे के बाद माँ भारती अपने पिछहत्तरवें आज़ादी के वर्ष में प्रवेश करने जा रही है। और चूँकि मैं पहले से थोड़ा बहुत लिखता हुआ आया हूँ, जितना इस ईश्वर ने लिखने के काबिल बनाया है थोड़ा बहुत लिखता हूँ, तो मैंने कहा क्यों ना इस आज़ादी पर कुछ चार पांच पंक्तियाँ माँ भारती के लिए लिखी जाए। और आज मैं कुछ कविता लिखी, मैंने पंक्तियाँ लिखी हैं और मैं चाहता हूँ कि आप इसको सुनिए। दो या तीन मिनट की कविता होगी। इसमें माँ भारती के बारे में लिखा है, उन फौजियों के बारे में लिखा है जिन्होंने अपना जीवन माँ भारती की रक्षा के लिए सीमा पर लगा दिया। मैं शुरू करता हूँ। मेरा करबद्ध निवेदन है कि आप इनको सुनिए। कविता अच्छी लगे, राष्ट्रभक्ति की भावना अगर जरा सी भी दिखे तो कमेंट बॉक्स में बताइएगा। मैं शुरू करता हूँ और आप लोग सुनिए। आओ मिलकर जलाए दिए हम वहाँ, आओ मिलकर जलाए दिए हम यहाँ, राष्ट्रभक्ति को अर्पण है जीवन जहाँ, राष्ट्रभक्ति को अर्पण है जीवन जहाँ। माँ भारती से मांगा है हमने ये वर, जन्म मेरा वही तेरा चल जहाँ, जन्म मेरा वही तेरा चल जहाँ। क्या से क्या हो गए हम माँ तेरे लिए, हमने छोड़ा है जीवन भी तेरे लिए। क्या से क्या हो गए हम माँ तेरे लिए, हमने छोड़ा है जीवन भी तेरे लिए। तेरे माथे की बिंदिया चमकती रहे, तेरे माथे की बिंदिया, कश्मीर घाटी, तेरे माथे की बिंदिया चमकती रहे, मेरे जीवन का सब कुछ माँ तेरे लिए, मेरे जीवन का सब कुछ माँ तेरे लिए। तूने मुझको पुकारा मैं दौड़ा चला, तू रोई थी जब मैं भी रोता चला। तूने दर्द सहे पीड़ा कह ना सकी, तूने दर्द सहे पीड़ा कह ना सकी, लौट मैं ना सका तेरी ओर चला, लौट मैं ना सका तेरी ओर चला। अब उस शहीद के बारे में बताता हूँ, शहीद के घर वाले क्या सोचते हैं। कितनी चूड़ी है टूटी रक्षा के लिए, कितनी चूड़ी है टूटी रक्षा के लिए, कितनी बिंदी है उजड़ी सुहाग के लिए, कितनी बिंदी है उजड़ी सुहाग के लिए, मांग भी है तरसती कुमकुम के लिए, मांग भी है तरसती सिंदूर के लिए, कितनी राखी कितनी राखी पड़ी है भैया के लिए, कितनी राखी पड़ी है भैया के लिए। और अब अंतिम बंद पढ़ता हूँ जिसमें हम लोगों को करना क्या है। आओ मिलकर के ले हम वचन ये यहाँ, आओ मिलकर के ले हम वचन आज ये, राष्ट्रभक्ति में जीवन समर्पित करे, राष्ट्रभक्ति में जीवन समर्पित करे, बन जाए कवच रक्षा के लिए, बन जाए कवच अपनी माँ के लिए, माँ के प्राणों के प्राण सदा हम बने, माँ के प्राणों के प्राण सदा हम बने। बस ये मैंने अभी उठ कर के ही ये पंक्तियाँ लिखी थी, इतनी ही पंक्तियाँ लिख पाया। कैसी लगी आप बताइए, और सुनने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। आप सभी लोगों को पुनः आज़ादी के पिछहत्तर वर्ष की बहुत बहुत शुभकामनाएं। धन्यवाद।